Hello dear students, learners and my dear friends. इस ट्यूटोरियल में हम Class 8 की wind chimes की जो बुक है उसका जो चैप्टर है A Day in the Country को हम स्टडी करेंगे। इस ट्यूटोरियल में हम देखेंगे कि इसमें हमें क्या समझना है और साथ ही साथ इसका जो भी मटेरियल है आपके बुक का जो क्वेश्चन आंसर है और भी जिसके Notes हैं, समरी है और जो वोकेबलरी Notes हैं जिसमें वर्ड मीनिंग्स देते हैं इंग्लिश में भी Hindi में भी, वो सब आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है। फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कोई क्लियरेंस चाहिए आपको और मोर लर्निंग चाहिए तो आप हमसे पेड ऑनलाइन सेशंस बुक कर सकते हैं बहुत ही लो पेमेंट पर। तो A Day in the Country मतलब देश में, कंट्री में एक दिन। लेकिन यहाँ पे कंट्री का मतलब ये है कंट्री साइड। कंट्री साइड का मतलब ये है कि देहात का इलाका और जहाँ पे रूरल एरिया हो वहाँ पे हमें नेचुरल ब्यूटी के बारे में हम देखेंगे कि नेचर जो है उसके कितने कितने एलिमेंट्स होते हैं डिफरेंट, और जो लोग बड़े लोग होते हैं वहाँ पे रहते हैं उन्हें उनके बारे में काफ़ी जानकारी होती है ना, विजडम अबाउट नेचर। इसके अलावा नेचर में हम काइंडनेस, कंपेशन जैसी चीज़ों को भी हम इसमें देखेंगे। हम्म, वो भी खासकर कब, जो सेल्फलेस होता है, मतलब जिसमें हमें अपना खुद का ख्याल नहीं होता, हमें दूसरों का ख्याल होता है। हम ये भी परवाह नहीं करते कि दूसरा इसको देखे समझे कि हम उसके लिए क्या कर रहे हैं, हम चुपचाप किसी की हेल्प कर सकते हैं। तो इसमें आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, और जो कुछ भी आप पढ़ते लिखते हो भाई उससे अगर आपको सीख सको तो बहुत अच्छी बात है। लास्ट में हम थोड़ा डिस्कशन करेंगे। पॉन्डर मतलब आप जानते ही हैं, मतलब सोचना, विचारना। तो देखिए यहाँ पे कंट्री साइड की बात भी की गई है। तो बर्ड सॉन्ग है या वेदर है या whiff of freshly cut grass है ना, गा ग्रास है उसको आपने ताज़ा ताज़ा काटा है तो उसकी जो एक महक सी आती है ना। इसके अलावा नेचर में जो डिफरेंट साउंड्स हैं, स्मेल्स हैं, वो सारी चीज़ें कंट्री की ब्यूटी को बढ़ा देती हैं। कंट्री साइड की पॉल्यूशन वहाँ होता नहीं है। लेकिन यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको फाइव थिंग्स लिखनी है तो आपके क्लास टीचर ने बता, मतलब जो आपका सब्जेक्ट टीचर होगा उसने बताया होगा या आपने लिखा होगा। देखिए ये अर्बन इलाका है ना, शहर का है, सिटी का इलाका है। देखिए यहाँ से ग्रीनरी गायब है, यहाँ देखिए ग्रीनरी खूब है, यहाँ कितने सारे घर बने हुए हैं, यहाँ पे दूर दूर घर बने हुए हैं, सिंपल घर है ना। यहाँ पे पॉल्यूशन है पूरा, यहाँ पे इतना पॉल्यूशन नहीं, क्लीन एटमॉस्फेयर है। ग्रीनरी ग्रीनरी सबसे अच्छी बात है ना। और देखा जाए बच्चों तो एग्रीकल्चर में जो कुछ भी होता है वो पूरे अर्बन को सपोर्ट करता है ना, खाने पीने की चीज़ें तो चाहिए चाहिए होती हैं। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं सीधे स्टोरी में, और इसे लिखा है Anton Pavlovich Chekhov. ये रशियन प्ले राइट थे, मतलब नाटक, स्टोरी एटसेट्रा लिखना, शॉर्ट स्टोरी इनकी। और नाटक की बात करें तो देखिए इसमें सीगल है, अंकल वेनिया है और three sisters, the cherry orchard, और अपनी बहुत ही फेमस द लिटिल ट्रिलॉजी के लिए जाने जाते हैं, जिसमें तीन कहानियाँ हैं, the man in a case, gooseberries, about love. तो मौका मिले तो लाइब्रेरी से निकाल के पढ़िए, या when you grow up then you study.
these stories. और पेशे से तो ये डॉक्टर थे, लेकिन लिखने का कितना शौक था सोचिए आप। ज़्यादा लाइफ नहीं थी इनकी, अगर आप जोड़ें तो forty plus four, forty four years ही उन्होंने जीवन बिताया। लेकिन भैया जो गिफ्टेड पीपल होते हैं वो कम समय भी कितना कुछ योगदान दे के चले जाते हैं। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं स्टोरी में और स्टोरी से कनेक्ट होने की कोशिश करते हैं। Between eight and nine o'clock in the morning, मतलब मॉर्निंग का समय है और लगभग आठ से नौ बजे का समय है। और dark leaden coloured mass is creeping over the sky. तो स्काई में क्रीपिंग मतलब रेंगता हुआ, लेडन कलर का मतलब होता है कि लेड के कलर का, और मास का मतलब हो गया कि a group of, large group of something या लार्ज अमाउंट ऑफ समथिंग। तो यहाँ पर ये बादलों के बारे में है, मतलब इट रिप्रेजेंट्स द क्लाउड हैं जो आसमान में धीरे धीरे बढ़ रहे हैं और टूवर्ड्स द सन, सूरज की तरफ बढ़ रहे हैं। यानी सीधा सीधा बात बात यह है कि बादल जो है सन को कवर कर लेंगे और फिर पानी बरसने के चांस होंगे। Red zigzags of lightning, zigzags का मतलब होता है कि आड़ा तिरछा इस टाइप का। लाइटनिंग ग्लीम, ग्लीम का मतलब चमक, लाइटनिंग मतलब जब बिजली कड़कती है आसमान में तो उसकी चमक। हेयर एंड देयर, यहाँ वहाँ, अक्रॉस इट, पूरे आसमान में। There is a sound of far away, मतलब थोड़ा सा दूर पे रम्बलिंग, गड़गड़ाहट की आवाज़, क्योंकि देखते हैं ना बच्चों बिजली पहले चमकती है और आवाज़ बाद में आती है, दूर लगता है कहीं पे बिजली गिरी होगी, वहाँ की आवाज़ आ रही होगी। अब warm and frolics over the grass, तो वार्म का मतलब होता है कि हल्का हल्का हम्म, वातावरण में गर्मी है। विंड मतलब हवा होगी। फ्रॉलिक्स, देखिए फ्रॉलिक का तो मतलब ये है कि जैसे हिरन का बच्चा है, है चंचलता के साथ यहाँ वहाँ उछलता कूदता खेलता है in a very lively manner ना, तो वो है केयर फ्री लाइवली मैनर में खेलना। तो यहाँ पर क्या हो सकता है बच्चों, यहाँ पर आपको मीनिंग निकालना पड़ेगा कि ये जो हवा है ना ये बह रही है और घास को टच करती है, पेड़ों को टच करती है, तो ऐसा लगता है जैसे हवा जो है उनके साथ खेल रही हो। तो हवा जो है जैसे उन पर बड़ी मस्ती के साथ खेल रही हो। बेंड द ट्रीज़, तो वो ग्रास को टच करती है, पेड़ों को मोड़ देती है। एंड स्टर्स अप, देखिए स्टर्स अप का मतलब होता है कि हिलाना डुलाना, जैसे घर में सब्जी बन रही हो, कुछ बन रही हो तो आपकी मम्मी जो है कलछल से उसको चलाती रहती हैं, तो उसी तरह से हवाओं में पेड़ भी यहाँ वहाँ एक ही जगह रह के यहाँ वहाँ हिलते रहते हैं, हलचल मचा देना एक प्रकार से। द डस्ट, डस्ट का मतलब हो गया धूल, धूल। तो जब हवा चलती है तो ग्रास को टच करती है, पेड़ों को मोड़ती है और हवा भी हिला देती है, और वो धूल को भी उड़ा देती है। In a minute there will be spurt of May rain. तो देखिए मई का महीना है, पानी बरसने के पूरे चांस हो गए हैं, वेदर ऐसा बन गया है। हम्म स्पर्ट का मतलब होता है कि अचानक, है ना, लार्ज अमाउंट में बड़ी तेज़ी के साथ किसी चीज़ का, है ना, जैसे फूट पड़ना, निकल पड़ना, तेज़ी से आगे बढ़ना, मतलब sudden and brief burst of activity और एनर्जी, तो वो चीज़ है। तो अभी देखना अचानक रेन स्टार्ट हो जाएगी और फिर एक रियल स्टॉर्म शुरू हो जाएगा। स्टॉर्म मतलब आप जानते हैं तूफान, हम्म, जब हवा बहुत ज़्यादा तेज़ चलती है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि अभी तूफान आने की उम्मीद है और पानी बरसने की उम्मीद है, और वो भी स्पर्ट ऑफ रेन होगी, मतलब अचानक पानी गिरना शुरू होगा, ऐसा नहीं कि हल्का हल्का बूंदा बांदी यहाँ वहाँ थोड़ा बहुत हो रही हो। अब यहाँ पे पहला करेक्टर आता है फ्योकला, एक छोटी लड़की है छः साल की, तो वो दौड़ती हुई गांव से गुजर रही है और वो किसको ढूंढ रही है? दूसरा करेक्टर है टेरेंटी। टेरेंटी एक कॉबलर है, मतलब कि मोची है, वो जूते वूते बनाने के चमड़े पे है ना, उनकी रिपेयरिंग करने का काम करता था। बेयर फुट मतलब नंगे पैर हैं और पेल चेहरा जो है, चेहरे की ताजगी गायब है, चेहरा पीला पीला है, घबराया हुआ है। तो ये जो बच्ची है फ्योकला ना, ये घबराई हुई है, बहुत चिंतित है। आईज आर वाइड ओपन, आंखें एकदम फाड़ फाड़ के दौड़ के यहाँ वहाँ ढूंढ रही है। लिप्स ट्रेम्बलिंग, होठ कांप रहे हैं, बच्ची परेशान है। Uncle where is Terenty? तो she ask everyone she meets, जिससे इसकी मुलाकात होती है। जैसे यहाँ पे देखिए ना, ये सीन बना हुआ है यहाँ पे, तो ये दौड़ कर गांव में यहाँ वहाँ बादल वादल बिजली कड़क रही है यहाँ पे, हम्म, और सूरज गायब हो गया है और ये दौड़ रही है बेचारी, परेशान है, टेरेंटी को ढूंढ रही है। कोई भी मिलता है तो उससे पूछती है वो कि अंकल टेरेंटी कहाँ है। They are all preoccupied with the approaching storm. Preoccupied का मतलब होता है कि अपनी सोच में गुम है, क्योंकि देखिए अभी स्टॉर्म आने वाला तो सब लोग चिंतित होंगे, अपने घरों की तरफ जा रहे होंगे, तो अपने ही चिंताओं में, अपनी ही सोच में गुम थे। They were absorbed in their own thoughts, तो इसलिए उनका ध्यान कहीं और था कि किस तरह से हमें बचना है इससे, और इस बीच बच्चे को कोई ध्यान नहीं दे रहा था। अप्रोच मतलब होता है मतलब पहुंचना, जाके पहुंचने के लिए रीच, और आप जहां हैं वहां आके पहुंचने के लिए आप तक अप्रोच। तो तूफान आने वाला है, एंड टेक रिफ्यूज। रिफ्यूज का मतलब होता है शरण लेना, मतलब अपने को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने को सेव करने के लिए, बचाने के लिए पानी वगैरह से, वेदर वगैरह से। तो जहाँ आप जाके छत के नीचे या किसी पेड़ के नीचे किसी भी जगह आप अपने को बचाते हो तो वो आपका शरण स्थल हो जाता है, रिफ्यूज हो जाता है। इन देयर हट्स, तो सब अपने अपने घरों में जाके अपनी झोपड़ियों में, क्योंकि देखिए गांव है, गांव में बड़े बड़े दो महले तीन महले नहीं होते हैं। एट लास्ट शी मीट्स, अब एक करेक्टर और आ गया यहाँ पे, वो है Silanty Silich, Terenty's bosom friend. Bosom friend मतलब होता है बहुत ही लंगोटिया यार, बॉजम मतलब होती है छाती, और बॉजम फ्रेंड यानी छाती के नज़दीक तक का फ्रेंड। सीधी सी बात है, बॉजम फ्रेंड हम उसको कहते हैं जो हमारा बहुत ही क्लोज फ्रेंड होता है। अंकल वेयर इज टेरेंटी, तो समझ गए कि सिलेंटी सिलिच से ही पता चलेगा। तो पूछती टेरेंटी कहाँ है? At the kitchen gardens answer Silanty. तो सिलेंटी कहता है कि भाई किचन गार्डन्स में मिलेगा, मतलब जहाँ पे सब्जी वगैरह किचन के लिए उगाई जाती है। The girl runs behind the huts, तो वो झोपड़ियों के पीछे पीछे दौड़ती हुई किचन गार्डन में पहुंचती है, क्योंकि देखिए झोपड़ियाँ हैं, मतलब घर होता है ना, तो घर बना हुआ है तो उसके पीछे की जो ज़मीन होगी उनमें किचन गार्डन्स होंगे। तो वो पहुंचती है वहाँ पे द टॉल। अब देखिए यहाँ पे बताया गया है कि वो टेरेंटी कैसा था, क्योंकि आपको बच्चों किसी का करेक्टर स्केच भी लिखना आना चाहिए, उसको डिस्क्राइब करना आना चाहिए, और हम अपने जो नोट्स हम प्रोवाइड करते हैं उसमें करेक्टर स्केच आपको ज़रूर देते हैं। सिर्फ आप किताब के क्वेश्चन आंसर तक सीमित मत रहिए, हमारे वीडियोस को देखिए, उसमें जो कुछ भी है उसके चैप्टर को कैसे हम एक्सप्लेन करते हैं, क्या फीलिंग्स इमोशंस उसमें निकल के आती हैं, क्या चीज़ें हमें डीप में समझना चाहिए और साथ ही साथ हमें क्या लेसन लर्न करना चाहिए अपनी लाइफ के लिए, लैंग्वेज में हमें कहाँ से हेल्प मिल सकती है, हमारी वोकेबलरी कैसे स्ट्रांग हो सकती है, तो सारी चीज़ें हम नोट्स में दे देते हैं। तो देखिए टेरेंटी जो है वो लंबा है, ओल्ड मैन मतलब उसकी एज हो चुकी है, थिन पतला है और पोक मार्क्ड फेस। मार्क्ड का मतलब उस पर चिन्ह पड़े हुए हैं मार्क्ड। पोक का मतलब होता है कि उसके चेहरे पे गड्ढे वगैरह हैं और निशान वगैरह हैं इस टाइप के, मतलब सपाट चेहरा नहीं है, क्लीन चेहरा नहीं है। और, और लंबे लंबे पाँव हैं एंड बेयर फीट, कुछ भी नहीं पहना हुआ पाँव पे। बेयर का मतलब होता है नंगा एकदम, without any covering. Dressed in a, उसने क्या पहना हुआ है कपड़े के रूप में, वुमेन्स टैटर्ड जैकेट। टैटर्ड का मतलब होता है कि फटा पुराना चिथड़ा टाइप का, वो भी वुमेन्स की जैकेट पहनी हुई है। तो देखिए पुअर है ना ये भी, तो हो सकता है कि अपने घर में किसी महिला का या किसी, मतलब ये इससे भी पता चलता है कि कितनी पुअर कंडीशन में है, किसी ने दे दिया होगा उसने पहन लिया। Is standing near the vegetable, इससे भी पता चलता है कि भाई उसे अब बहुत ज़्यादा अपने कपड़ों का ख्याल नहीं रहता था। हम्म, ये तो आपके ऊपर है, आप कितना समझ सकते हैं। Standing near the vegetable plots, plots मतलब वहाँ पे जो क्यारियाँ वगैरह बनी होंगी जिनमें सब्जी वगैरह उगाई गई होगी, तो किसी वेजिटेबल प्लॉट के पास वो खड़ा था। Looking with drowsy eyes, drowsy का मतलब होता है कि उसे मतलब उसकी आंखों में नींद थी, है ना, मतलब ओपन पूरी तरह से आंखें नहीं थी। At the dark storm cloud, तो वो भी ऊपर जो है तूफान, तूफान में जो बादल, उनकी तरफ अपनी कुछ निद्रालु वाली आंखों से देख रहा था। हम्म, हल्का हल्का सा आंखें खुली नहीं थी। जब हम ऊपर देखते हैं तो हमारी आंखें कहाँ पूरी खुलती हैं। Uncle Terenti the girl addressed him. Addressed का मतलब होता है कि spoke to him. Uncle darling, मतलब प्यार से वो अंकल वो कहती है। Terenti bends down to Fyokla. अब देखिए आप अंदाज़ा लगाइए कि वो किसी परेशानी में है और वो पूरे गांव में सिर्फ एक व्यक्ति को ढूंढ रही है। इससे पता चलता है कि हमें जिससे हेल्प की उम्मीद होती है, हम मुसीबत में उसी की तरफ दौड़ते हैं। मुसीबत में ही किसी सच्चे की परख होती है। तो वो फ्योकला चूँकि छोटी है और लंबा है तो नीचे झुकता है। And his grim face, grim face का मतलब सीधा सीधा मतलब हो गया सीरियस, थोड़ा सा स्ट्रिक्ट, कठोर, सख्त, थोड़ा सा जैसे डरावना टाइप का, क्योंकि चेहरा पहले ही बताया गया पोक मार्क्ड है। Is over spread with smile, ओ हो फेस ग्रिम था, लेकिन जैसे उसने बच्ची को देखा, ओवर स्प्रेड का मतलब होता है कि चारों तरफ फैल जाना, है ना, उस पर एक मुस्कुराहट आ गई। आह Fyokla he says lisping tenderly. Tenderly मतलब होता है बड़ी कोमलता से, बड़े प्यार से, मतलब नुकसान नहीं पहुंचाना है उस लिहाज से कुछ भी आप करते हो, है ना, किसी पक्षी को, किसी पौधे को, किसी बच्चे को, तो वह है टेंडरली। तो बड़े प्यार से। वो लिस्पिंग का मतलब जब आप बोल रहे होते हैं तो मतलब कुछ डिफेक्ट है, जैसे बोलते वक्त एस का साउंड या जेड का साउंड थोड़ा सा आप अलग ढंग से बोल दें तो वो उसके बोलने का अपना तरीका होगा। Where have you come from, अरे कहाँ से आ रही हो बेटा। Uncle Terenti says Fyokla with sob, सिसक रही थी बेचारी।
टगिंग मतलब उसको पकड़ते हुए, हम्म, वो भी उसके लैपल को पकड़ते हुए, मतलब कोट का जो लैपल है उसे पकड़ते हुए, मतलब जैसे कोट वगैरह है तो ऊपर जो कॉलर होती है तो ना कॉलर देखिए कोट की कॉलर थोड़ा सा जो है आ, इस तरफ को मुड़ी होती है ना पीछे, तो उसको पकड़ते हुए कॉलर को। ब्रदर दनिलका, अब एक करेक्टर और यहाँ पे आया, ये फ्योकला का ब्रदर है दनिलका। हैड एन एक्सीडेंट, उसका एक्सीडेंट हो गया, कम अलोंग, मेरे साथ आओ। एक्सीडेंट का मतलब होता है कुछ भी घटना जिससे आपको नुकसान पहुंच सकता है, तो दुर्घटना हो गई जो आप नहीं चाह रहे और आपके साथ हो जाए। एक्सीडेंट का मतलब यही नहीं है कि मतलब आप जो है किसी गाड़ी उड़ी से टकरा जाए। What sort of accident, sort मतलब टाइप, किस प्रकार का एक्सीडेंट है। होली, अब देखिए प्यार से उस बच्ची को होली कह रहा है, हम्म, होली मतलब पवित्र। व्हाट सॉर्ट ऑफ एक्सीडेंट, कौन सा एक्सीडेंट हुआ है। In the count's copse Danilka, count तो हो गया मतलब वो पद है जो वहाँ का कोई मेन मेजर कोई अधिकारी होगा या किसी पद पे होगा, चाहे लैंडलॉर्ड वगैरह हो। हम्म, और कॉप्स का मतलब ये हो गया कि कोई भी मतलब इलाका छोटा सा जहाँ पर पेड़ पौधे वगैरह उगे हों, मतलब ट्रीज ग्रोइंग टुगेदर। तो वो बता रही कि काउंट की ज़मीन पर जो कुछ पेड़ वगैरह उगे हुए हैं वहाँ पे दनिलका स्टक, स्टक मतलब उसका जो, जो हाथ है वो फंस गया है। स्टिक का मतलब होता है चिपकना, और इतना चिपक जाना फंस जाना, निकल नहीं पा रहा हो, तो इसका पास्ट टेंस है स्टक। तो उसका पैर जो उसका हाथ जो उसमें फंस गया है वो भी किसी होल में फंस गया, वो भी पेड़ में। And he can't get it out, निकल नहीं पा रहा है हाथ। कम अलोंग, मेरे साथ चलो uncle, to be kind and pull his hand, आप जो है ना थोड़ी दया दिखाओ और उसका हाथ पुल करके खींच करके निकाल दो ना। तो अब देखिए यहाँ पे how was it, he put his hand, how was it मतलब ये कैसे हुआ, उसने मेरा हाथ कैसे उसके अंदर डाल दिया, एंड व्हाट फॉर, और किस लिए डाल दिया। He wanted to get a cuckoo's egg. <laughs> अब बच्चे हैं गांव के, है ना, शहर में कभी ऐसा आप उम्मीद कर सकते हो, गांव की लाइफ थोड़ा टफ भी होती है। तो he wanted to get cuckoo's egg, अरे वो कोयल के अंडे थे उनको निकालना चाहता था, out of the hole for me, और मेरे लिए निकालना चाहता था। दोनों भाई बहन इसने कुछ कहा होगा और भाई जुट गया इसके लिए अंडे निकालने में। बच्चे तो हैं ही हैं, छः साल की तो बच्ची है, क्या उम्र होती है, क्लास वन की बच्ची समझिए आप, टू की। The day has hardly begun, दिन अभी शुरू ही हुआ है, and already you are in trouble, और तुम शुरू से ही मुसीबत में फंस गई हो। इसका मतलब ये है कि ये बच्चे जो है ना कहीं कहीं बेचारे प्रॉब्लम में आ ही जाया करते थे और टेरेंटी उनको बचाता था। Terenti shook his head and said, Terenti ने अपना सिर हिलाया और कहा, well what am I to do with you now. तो what am I to do with you now मतलब अब मैं बताओ तुम्हारे साथ क्या करूँ, क्या करना है मुझे। I must come, मुझे आना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे एक प्रकार से थोड़ा सा नाराज़गी व्यक्त करते हुए अब क्या करूँ मैं बताऊँ, अब तो आना ही पड़ेगा मुझे तुम्हारे साथ। अब जैसे ये सारे क्वेश्चंस हैं इनके आंसर भी आपको हमारी वेबसाइट पे मिल सकते हैं। What do these lines reveal, reveal मतलब शो करना। टेरेंटी करेक्टर के बारे में, तो टेरेंटी का करेक्टर सीधी सी बात है कि he was poor also but he was very kind, है ना। He used to help these children. Terenti walks quickly without stopping और looking from side to side, बिना रुके हुए यहाँ वहाँ देखे हुए चलता है। एज दो ही वॉज सॉफ्ट, मतलब ये जो है शॉप का मतलब होता है धक्का देना, है ना। As though he were shot from behind, वो इतनी तेज़ी तेज़ी चल रहा था, लग रहा है जैसे कोई पीछे धक्का देते चला जा रहा हो, क्योंकि उसे समझ में आ गया ना कि बच्चा बेचारा फंसा हुआ है। और अफ्रेड ऑफ परसूट, तो यहाँ पे मतलब राइटर का कमाल जो लिख रहा है कि वो ऐसे चला जा रहा था जैसे कोई पीछे धक्का दे रहा हो या फिर वो डरा हुआ हो। अफ्रेड ऑफ परसूट का मतलब होता है कि कोई उसके पीछे पड़ा हुआ हो और उसे बचने की कोशिश कर रहा हो। परसूट माने पीछा करना किसी का। Fyokla can hardly keep up with him. अब ये कीप अप विद जो है फ्रेज है जिसका मतलब होता है कदम से कदम मिला के चलना, बराबर ही करके चलते हुए चलना। तो कहाँ वो बच्ची, कहाँ वो लंबा सा लंबे लंबे पैर, तो उसकी स्पीड के साथ, रफ्तार के साथ वो चल नहीं पा रही थी। They came out of the village and turn along the dusty. उसके बाद वो गांव से बाहर निकले और धूल भरी रोड पर फिर वो लोग मुड़ गए, फिर काउंट्स के कॉप्स तक गए। That lies dark blue in the distance, जो दूर से थोड़ा सा डार्क ब्लू कलर का नज़र आ रहा था। It is about a mile and half है, अरे ये लगभग मील आधा मील दूर होगा। The clouds have by now covered the sun, और जो है वो जो बादल है लगभग उन्होंने सन को कवर कर लिया है। एंड सून आफ्टरवर्ड्स, अब कुछ देरी कुछ ही देरी बाद there is not soon afterward there is not a speck of blue left in the sky. तो राइटर यहाँ बता रहा है कि मतलब वो इतनी दूरी पे है और क्लाउड्स ने कवर कर लिया है और बहुत ही जल्द, स्पेक का मतलब होता है धब्बा, निशान भी नहीं है कुछ भी। मतलब स्पेक ऑफ ब्लू का सीधा मतलब है कि भाई आसमान तो नीले कलर में यहाँ नज़र आता है, तो बादलों ने इतना घेर लिया है कि नीला कुछ भी हिस्सा नज़र नहीं आ रहा है। Left in the sky it grows dark, अंधेरा हो गया। होली विस्पर्स फ्योकला, तो फ्योकला भी कहती है होली। अब होली मतलब भाई देखिए कोई पर्सन है बहुत ही अच्छा है तो आप उसे होली कह सकते हो ना, ये पुण्य आत्मा, हम्म, very good morally strong person. और कभी कभी हम बहुत ही सरप्राइज फील करते हैं, कुछ घबराते रहते हैं तो भी होली ये क्या हुआ, इस तरह से भी। तो वो हल्के से बुदबुदाते हुए कहती, फ्योकला कहती हरिंग आफ्टर टेरेंटी, जो पीछे पीछे टेरेंटी की बहुत जल्दी जल्दी दौड़ने की कोशिश कर रही थी। The first rain drop falls on Fyokla's, तो पहला बूंद जो है वो फ्योकला के गाल पर गिरती है। एंड ग्लाइड्स, सरक कर, है ना, जैसे आंसू सरक कर आता है, नीचे होठ के नीचे तक आ जाता है। The rain has begun mutters the cobbler, तो कॉबलर अपने ही मतलब थोड़ा सा बुदबुदाते हुए बोलता है अरे पानी बरसना शुरू हो गया। Kicking up the dust with his bare bony feet, जो कि पतला था बहुत ज़्यादा ना, तो उसके शरीर पे मसल्स वगैरह थी नहीं, तो हड्डी हड्डी दिखाई देती थी, तो इसलिए यहाँ पे बोनी फीट कहा गया, मतलब इतने पैर पतले थे कि हड्डियाँ दिखाई दे रही थी। और बेयर मतलब खाली, तो वो भी थोड़ा सा मस्ती में ही है, है ना, एक प्रकार देखा जाए तो वो आ, मिट्टी को अपने पैर से किक करते हुए बोलता है अरे देखो पानी बरसना शुरू हो गया, that is fine Fyokla. Fyokla ने बोलता तो बहुत बढ़िया है तब तो। अब देखिए यहाँ पे एस को बताया गया है लिस्पिंग का आ, ता बोलना ना, जैसे सो रहे थे या थो रहे थे, इस टाइप से। <laughs> तो फ्योकला, अच्छा ये जो है टेरेंटी कहता है कि ये तो ठीक है फ्योकला, हम्म, हमको घबराने की क्या ज़रूरत है। The grass and the trees are fed by the rain. अब देखिए यहाँ पे हमें थोड़ा सा नेचर के बारे में जानकारी मिलती है और बच्चे कितने क्यूरियस होते हैं, है ना, वो जानना चाहते हैं। तो वो कहता है कि जो घास है, जो पेड़ हैं, फेड का मतलब they are given as a food, तो उनको मतलब रेन से जो है उनको ज़रूरत होती है, पानी मिल जाता है और जैसे हम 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 ब्रेड खाते हैं, है ना, फीड का मतलब होता है मतलब आप जो कुछ भी खाते पीते हो, you we feed on food, तो उसी प्रकार से इनको रेन चाहिए होती है। एंड एज फॉर थंडर, और जो जो गरज चमक रही है ना, डोंट यू बी फ्राइटेंड, डरो मत बेटा। The only sound is the patter of rain, सिर्फ रियल साउंड जो है वो रेन की पैटर है, जो टप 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 पानी गिर रहा है। Like a fine salt on the young rye, rye मतलब होता है राई के दाने होते हैं, सरसों के दाने। आपके यहाँ अगर सरसों का तेल वगैरह होगा तो बहुत छोटे छोटे महीन महीन दाने होते हैं, तो उन्हीं से वो निकलता है। तो ये एक प्रकार से देखा जाए तो इसे हम मस्टर्ड सीड भी कह सकते हैं। तो इतने छोटे छोटे दाने के रूप में जो है वो पानी गिर रहा है। यंग राई का मतलब होता है कि भाई तुरंत पान बूंदें जो गिरी रही हैं और फसल काटी नहीं गई है, पेड़ पे लगी हुई है, तो उस तरह से। And the parched road, parched मतलब होता है कि इतना सूखा कि पानी मतलब पानी ना मिलने की वजह से एकदम पपड़ी जैसी पड़ गई हो ज़मीन पर, इतना सूखा, ड्राई रोड है ना। ये वी शैल गेट सॉक्ड, अब हम लोग भीग जाएंगे, फ्योकला ने कहा, है ना, वो भी हल्की हल्की आवाज़ में। There won't be a dry spot, dry मतलब सूखा, स्पॉट बने जगह, तो कुछ भी जगह ऐसी बाकी नहीं रही होगी जहाँ पे हमें ड्राइनेस देखने को मिले, पानी सबको भिगो देगा। हो हो माई गर्ल, अब ये खुश है। It is run down my cheek, अरे एक बूंद जो है गिरी और मेरे जो है नेक पर गिरी, है ना। बट डोंट बी फ्राइटेंड, लेकिन घबराओ नहीं, the grass will be dry again, क्योंकि घास फिर सूख जाएगी। The earth will be dry again, पृथ्वी फिर सूख जाएगी। And we shall be dry again, हम सब भी सूख जाएंगे। There is the same sun for us all, और फिर से सूरज जो है निकल आ जाएगा। हम्म, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि पानी के बाद फिर आसमान साफ भी होता है, धूप निकलती है, तो सारी चीज़ नॉर्मल हो जाती है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। अब फ्लैश, फ्लैश मतलब अचानक जो लाइट चमकती है, फ्लैश ऑफ लाइटनिंग ग्लीम्स, उसकी जो चमक है वो उसके सिर के ऊपर चमकती है क्योंकि बिजली कड़क रही है। There is a loud peal of thunder, peal of thunder का मतलब यहाँ पे है कि बिजली की वजह से जो गरजती हुई जो आवाज़ है बादलों में, लंबे समय तक गड़गड़ गड़ रहता है इस तरह से। एंड इट सीम्स, सीम्स मतलब लगता है, तो फ्योकला को लगता है दैट समथिंग बिग, कुछ बड़ा हैवी है ना, बड़ा है, हैवी है, और कुछ गोल गोल टाइप का है जो रोल करता है आसमान में <laughs> जिसकी वजह से आवाज़ आती है। एंड टियरिंग इट ओपन, जैसे चीड़ मतलब चीड़ना, फाड़ना, जो पूरे आसमान को फाड़ देता है और बिजली चमक उठती है ठीक उसकी खोपड़ी के ऊपर। तो बच्चों को अपना है जैसे समझें वो। डोंट बी अफ्रेड, घबराओ नहीं। It is not from spite, spite का मतलब होता है कि आप किसी से जल कर, ईर्ष्या से, द्वेष से, घृणा करने की वजह से है किसी को नुकसान पहुंचाना चाहते हो। तो वो कहता है कि तुम्हें डराने के लिए इस तरह से नहीं गरज, वो गरज रहा है बादल, है ना, कि तुमसे तुमसे जलता हो, तुमको नुकसान पहुंचाना चाहता हो। तो टेरेंटी ने थोड़ा मजाक किया। Terente's and Fyokla's feet are covered, तो दोनों के पैर जो है वो कवर हो जाते हैं क्योंकि पानी वगैरह पड़ जाता है। Lumps of heavy wet clay, clay मतलब मिट्टी, वेट मतलब गीला, और लम्स का मतलब हो गया टुकड़े, मतलब मिट्टी के जो मिट्टी में चलोगे तो मिट्टी की जो जो चीज़ें आपके पैर वगैरह में लग जाएंगी, तो मिट्टी जो है उनके मतलब पैरों से लग गई थी। इट इज़ स्लिपरी, फिसल भी रहा है, डिफिकल्ट टू वॉक, चल नहीं पा रहे, बट टेरेंटी स्ट्राइड्स, बड़े बड़े लंबे लंबे कदम लेके चलना, स्ट्राइड्स, क्योंकि लंबे पाँव थे ना, मतलब लंबे लंबे पैर थे। और मोर एंड मोर रैपिडली, और तेज़ी से आगे बढ़ रहा था क्योंकि उसे देखना था कि बच्चे को जो है मदद करनी थी। द वीक लिटिल गर्ल, लड़की बेचारी काफ़ी कमज़ोर हो गई थी, वीक हो गई थी, है ना। अब चलते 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 कहाँ वो लंबा लंबा कदम, कहाँ कहाँ छोटे छोटे पैर बच्चे के, तो वो सांस नहीं ले पा रही है, ब्रीथलेस है, रेडी टू ड्रॉप, ड्रॉप माने <laughs> एकदम गिर के बैठने वाली हो कि भाई मुझसे तो नहीं चला जाएगा, तो ये बताया जा रहा है। लेकिन वो बेचारा आगे आगे इसलिए जा रहा है क्योंकि उसे हेल्प करनी है। What does ready to drop का मतलब तुरंत वो धड़ाम से नीचे थक के मारे, है ना, आउट ऑफ बीइंग टायर्ड वो बैठना चाहती है नीचे, हम्म, हार मानना चाहती है कि अब मैं नहीं चल पाऊंगी। But at last they go go into the copse, लेकिन वो पहुंच जाते हैं कॉप्स में। उसके बाद जो ट्री जो है वो धुल गया है पेड़ की वजह से। Stirred by a gust of wind, gust का मतलब गस्ट का मतलब गस्ट का मतलब झोंका, तो हवा का झोंका चल रहा है जिसकी वजह से वो हिल रहा है पेड़, और पानी ने उसको धो दिया है। तो जब पेड़ की जब डालें हिलेंगी तो ड्रॉप अ परफेक्ट वाटरफॉल, तो वाटरफॉल में क्या होता है कि पानी इकट्ठा गिरता है, काफ़ी कुछ गिरता रहता है। तो जब डाल वगैरह हिलेगी तो इकट्ठा कई बूंदें एक साथ गिरती हैं, तो उसको यहाँ पे वाटरफॉल कहा गया है। तो पानी जो है वो जब हवा में जब पेड़ लहरा रहा है तो उसकी पत्तियों पे जो बूंदें पड़ी हुई हैं वो एक साथ गिरती हैं, तो कहता है राइटर कहता है कि इस तरह से उनके ऊपर पानी गिरा था। टेरेंटी स्टम्बल्स मतलब लड़खड़ा के लड़खड़ा के गिर भी पड़ना। ओवर स्टम्प्स, स्टम्प्स मतलब हो गया यहाँ पे जो कटे हुए पेड़ वगैरह हैं या पेड़ के तने वगैरह हैं, है ना, तो कुछ पेड़ कटे होंगे तो उनसे लड़खड़ा के मतलब उनका खाली ठूँठ ठूँठ नीचे रह जाता है। मतलब आपने बड़ा पेड़ काट दिया तो थोड़ा सा नीचे का हिस्सा जो है ज़मीन में रह जाता है, तो वो भाग मतलब जल्दी जल्दी चल रहा है तो किसी टकरा गिरना। And begins to slacken his pace, slacken मतलब होता है कि ढील देना, पेस का मतलब हो गया रफ्तार। अगर आप क्रिकेट पसंद करते होंगे तो उसमें होते हैं ना spinners and pacers. Where about Danilka, वो कहता है धनिलका कहाँ है, लीड मी टू हिम, जरा मेरे मुझे उसके पास ले चलो, लीड मतलब ले चलो। Her brother a little fellow of eight, अब देखिए ये उसका भाई है, हर ब्रदर, उसकी उम्र आठ साल है और उसके जो बाल हैं, अब यहाँ पे देखिए आपको करेक्टर डिफाइन किया जा रहा है, उसके मतलब उसके बारे में बताया जा रहा है कि उसका किस प्रकार से बनावट थी, उसका स्ट्रक्चर था बॉडी का, फीचर्स क्या थे। बाल जो है रेड थे और ऐसे रेड थे जैसे ओकर होता है, मतलब आप कह सकते हो कि थोड़ा सा गेरुआ, जो गेरू रंग जो होता है ना, गेरू, उसका रंग लाल होता है। एंड अ पेल, थोड़ा थोड़ा सा पीला सा, स्टिकली सिकली फेस, सिकली का मतलब होता है कि अब उसका हाथ फंसा हुआ है तो चेहरे पे एकदम रवानगी है, चेहरा गिरा हुआ है, तो वो बीमार सा चेहरा उसका नज़र आ रहा था। आप कह सकते हो कि वेरी सैड फेस है ना, जिसको देखकर आपको भी पता चल जाए कि मुसीबत में है।
स्टैंड्स लीनिंग, लीनिंग मतलब होता है झुका, मतलब थोड़ा सा झुका हुआ, अगेंस्ट ट्री, तो वो ट्री के साथ उस होल में उसने हाथ डाल दिया था ना, तो वो ट्री के साथ उसका सहारा लेके, है ना, वहीं पे झुका पड़ा था, क्योंकि वो हाथ निकाल नहीं सकता था, उसी बहाने उसी पोजीशन में खड़ा था। तो सहारा लेने के लिए जब आप झुकते हो या किसी चीज़ पे टिकते हो तो लीनिंग है। And with his head on one side, तो उसने एक हाथ उसका, कहने का मतलब ये पेड़ है, होल है, तो आप खड़े हुए हो तो आपका एक हाथ तो इसमें फंसा हुआ है, दूसरा आप जो है थोड़ा सा यहीं पे मजबूरी में उसी के साथ साथ पेड़ के साथ खड़े हुए हो, तो ये दिस इज कॉल्ड लीनिंग। यहाँ पे इसका मतलब यही है। लुकिंग साइडवेज, और दाएं बाएं अपने देख रहा था, आसमान में देख रहा था। In one hand he holds his shabby old cap, और दूसरे हाथ में एक, एक पैर में उसकी जो सैबी मतलब मैली कुचैली गंदी मटमैली कैप ली हुई थी। The other is hidden in old lime tree, और ये शायद नींबू का पेड़ है, हम्म, पुराना पेड़ है, तो एक हाथ उसका उसमें छुपा हुआ था। छिपा का मतलब क्या है, जब होल में चला गया। Hearing footsteps and seeing the cobbler, तो जब उसे कुछ कदमों की आहट सुनाई देती है तो वो कॉबलर को देखता है और फिर वो सिकली स्माइल बिखेर देता है। सिकली तो जैसा चेहरा बना हुआ था उसी चेहरे पर उसने मुस्कुराहट बिखेर दी, मतलब सैड फेस पे एक मुस्कुराहट, आप कह सकते हो कि बनावटी मुस्कान, आ वीक ऑफ फोर्ड स्माइल, है ना। तो डिस्कम्फ उस स्माइल में डिस्कम्फर्ट भी है, तो आप ऐसे समझ लीजिए कि बेचारा परेशान है, उसी में एक उम्मीद की किरण जगी, तो उसी परेशानी में हल्का सा मुस्कुराया कि चलो अब मुझे मदद मिल जाएगी। A terrible lot of thunder Terenti, Terenti कहता है कि इतना ज़्यादा थंडर हो रहा है, I have never heard so much thunder in all my life, मैंने अपने पूरे जीवन में इतनी थंडर नहीं सुनी। तो ये वो बालक कह रहा है जो आठ साल का है ना, टेरेंटी से। And where is your hand, अपना हाथ कहाँ है ज़रा बताओ। In the hole, pull it out please Terenti, खींच के निकाल दो ना Terenti. The wood had broken at the edge of the hole, दरअसल क्या है कि होल में लकड़ी का एक हिस्सा टूट गया था। एंड जैम्ड दनिल्काज हैंड, और उससे दनिल्का का जो हैंड है वो जाम हो गया था। Terenti snaps off, snap off का मतलब होता है कि टू ब्रेक ऑफ, तोड़कर या निकाल देना। तो वो लकड़ी का टुकड़ा बाहर निकलता है। The boy's hand red and crushed, उसका हाथ लाल हो गया था, कुचला कुचला सा था। रिलीज्ड, रिलीज मतलब छोड़ देना, तो उसका हाथ वहाँ से निकल जाता। It is terrible how it is thundering, कितना गरज रहा है ना। द बॉय सेज अगेन, दोबारा कहता है, रबिंग हिज हैंड, अपना हाथ मलते हुए। इसका मतलब देखिए बच्ची भी थंडर से परेशान थी, ये भी थंडर को देख रहा था, इतना ज़्यादा भयंकर तूफान। What makes it thunder Terenti. अब देखिए बच्ची से ज़्यादा लड़का क्यूरियस है, है ना, जानना चाहता है चीज़ों को। हम्म, ये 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 बादल क्यों इतना जो है वो गरजते हैं। One cloud runs against the other, answer the cobbler. तो कॉबलर कहता है कि एक बादल का टुकड़ा दूसरे बादल के टुकड़े से जब रगड़ खाता है तो बिजली चमकती है। The party comes out of the copse, उसके बाद पार्टी मत पार्टी का मतलब ये हो गया इनका जो ग्रुप है, हम्म, वो वहाँ से निकल के आता है। Walks along the edge of it toward the darkened road. तो लोग फिर जो है अंधेरे वाली रोड पे, क्योंकि भाई देखिए तूफान छाया हुआ है, तो कॉप्स निकल कर किनारे से निकल कर सड़क पे। The thunder gradually abates, abate का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ के जो इन्फ्लुएंस है उसका इफेक्ट है उसको कम कर देना, मतलब उसको हल्का कर देना किसी भी चीज़ के। इंक्रीज का मतलब डिक्रीज कर देना। तो थंडर जो है धीरे धीरे कम होने लगती है। And is rumbling is heard far away, और जो गड़गड़ाहट की आवाज़ है वो ज़्यादा दूर होती चली जाती है, गाँव के पार तक चली जाती है। इसका पता चलता, इससे क्या है ना, आवाज़ थोड़ी धीमी होने लगती है और ऐसा लगता है कि यहाँ कोई ख़तरा नहीं है। अब यहाँ दिया गया what does one cloud runs against the other mean here, तो इसका सीधा सीधा मतलब कि बादल बादल से टकराते हैं आपस में, उनमें फ्रिक्शन पैदा होती है तो बिजली चमकती है। और what does it tell you about Terenti, तो इससे पता चलता है कि टेरेंटी जो है काफ़ी वाइज है, है ना, क्योंकि साइंस की बात है जो वो बता रहा है और नेचर के बारे में उसे काफ़ी जानकारी है। और दूसरी चीज़ है, बच्चे क्यूरियस हैं तो उनकी क्यूरियोसिटी को शांत भी करना जानता है, डांटना नहीं जानता कि क्या बकवास करते रहते हो, ऐसा नहीं। A bright patch of blue appear, a bright patch, patch का मतलब हो गया कि टुकड़ा, piece, blue appears in the sky, तो थोड़ा थोड़ा नीलापन स्काई का उसमें नजर आना शुरू हो जाता है। लुक जरा देखो, टेरेंटी कहता, टेरेंटी कहता देखो एन आंट हीप। अब रास्ते में उन्हें जो है जब आ रहे होते हैं तो एक जो चींटियाँ होती हैं, चींटियों का जो है उन्हें ढेर मिलता है। बस्ट ओपन, वो खुल गया था, मतलब चींटियाँ जिस जहाँ पे होल में जो वो बना के रहती थी तो उसके बारे में बताया जा रहा है। बाय द रेन, पानी की वजह से वो ओपन हो गया था। दे हैव बीन फ्लडेड, इनमें तो पानी भर गया है। द रॉक्स, रॉक्स का मतलब हो गया शरारत करने वाले जो होते हैं, है ना, मिसचीफ क्रिएट करने वाले, बदमाश, बेईमान। तो यहाँ रॉक्स किसको कह रहा है वो, तो यहाँ पे रॉक्स जो रेन को ही कहेगा वो, है ना, उनकी वजह से उनका घर बर्बाद हो गया। The bend over the ant heap, down downpour का मतलब होता है मूसलाधार पानी बरसना बहुत तेज़ी से, है ना, तो उसे डाउन पोर कहते हैं। तो उसकी वजह से डैमेज हो गया है। द इंसेक्ट्स आर स्करिंग, मतलब अपने छोटे छोटे कदमों से तेज़ी से यहाँ वहाँ चलना, that is called scurrying. Move quickly to and fro, मतलब आगे पीछे, मतलब यहाँ जाना फिर यहाँ आना फिर यहाँ, तो चींटियाँ कभी यहाँ कभी यहाँ ऐसे चारों तरफ मूव कर रही थी। द मड, मिट्टी, एजिटेटेड का मतलब होता है कि जब आप चिंता में अब बहुत ज़्यादा हरकतें, हलचल, एक्टिविटी करने लगते हो तो वो एजिटेटेड है। ऐसा हम करते हैं जब बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं, बहुत ज़्यादा रंज में होते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, तो दौड़ भाग करते हैं। जब हम बहुत नर्वस फील करते हैं तो जो चींटियाँ थीं बहुत परेशान थी, यहाँ वहाँ भाग दौड़ कर रही थी। And busily trying to carry away their drowned companions, companion मतलब साथी, ड्राउंड मतलब डूबे हुए, और कोशिश कर रही थी कि जो उनके चींटियों के जो दूसरी साथी चींटियाँ थीं डूब गई थी, तो उनको भी वो वहाँ से निकाल कर बाहर लाने की कोशिश कर रही थी। जब चींटियों में एकता होती है। हम्म, तो देखिए नेचर की छोटी छोटी चीज़ों को ऑब्जर्व करना भी टेरेंटी का वो था, शौक था। You needn't be in such a taking, you won't die for it. वो कहता है कि तुम्हें इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है जो तुम इन चीज़ों को यहाँ वहाँ लेके दौड़ रहे हो, भाग रहे हो, हाँ मरोगे नहीं। टेरेंटी ग्रीनिंग, थोड़ा सा हंसते हुए, है ना, खिलखिलाते हुए, मतलब आप खुल कर नहीं हंसते हो, है ना, मुंह बंद करके खिसियाते हो। As soon as the sun warms you, जैसे ही सन जो है गर्मी सन की तुम लोगों को पड़ेगी, you will come to your senses, तुम लोगों को सबको होश आ जाएगा।
It is a lesson to you, लेकिन ये तुम्हारे लिए सीख है, एक लेसन है, मतलब तुम इससे सीखो कुछ। You won't settle on a low, settle मतलब होता है जाके बस जाना, लो ग्राउंड का मतलब होता है कि ज़मीन के निचले हिस्से में, अनदर टाइम मतलब होता है अगली बार। तो कहने का मतलब ये है कि ज़मीन है तो ज़मीन में आपने होल वगैरह बनाए हुए हैं तो पानी तो भर ही जाएगा। अगली बार आप किसी ऊंचाई स्थान पर अगर होल वगैरह बनाओगे तो बचे रहोगे। तो ये कहने का मतलब ये है। Which lesson is Terenti talking about here? The, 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 the lesson is that कि the ants should not make hole, है ना, on or at, at any lower part of the earth. ये they should try to settle on higher grounds. They gone, उसके बाद वहाँ से चल देते हैं। And here are some bees, अरे देखो यहाँ पे कुछ मधुमक्खियाँ हैं। दनिलका बोलता है, pointing to the branch of a young oak tree. तो ओक पेड़ पे जो नई नई ब्रांच निकली होती है, मतलब बहुत मतलब नई यंग ब्रांच, बहुत मोटी पुरानी ब्रांच नहीं होती है। The drenched and chilled bees, drench मतलब होता है भीगा हुआ, चिल्ड का मतलब हो गया थोड़ा थोड़ा उनको थोड़ा ठंडक भी लग रही होगी। Bees are huddled together, huddled का मतलब होता है कि एकदम सट कर एक दूसरे के साथ, मतलब बैठना, सोना, जगना, है ना, खड़े होना। तो ब्रांच पर एक दूसरे के साथ सट कर चिपकी हुई हैं जो मधुमक्खियाँ हैं। There are so many of them, कितनी ज़्यादा हैं, that neither bark nor leaf, neither मतलब ना तो जो पेड़ की छाल है, नॉर लीफ, ना ही पत्तियां हैं, वो दिखाई नहीं दे रही हैं, इतना इन्होंने छाप रखा है पूरा एकदम से। मधुमक्खियाँ ना काफ़ी तादाद में होती हैं। Many of them are settled on one another, अब कुछ मधुमक्खियाँ तो एक दूसरे के ऊपर चढ़ी हुई हैं, मतलब मतलब ठंड के कारण जो है इस तरह से वो ऐसा, वैसे ही मधुमक्खियाँ इसी तरह से जो है छत्तों में होती हैं। That is swarm of bees, ये मधुमक्खियों का स्वार्म है, ग्रुप है। Terenti informs them, informs them मतलब होता है टेल्स देम, उनको जानकारी देता है। They are flying looking for a home, ये यहाँ वहाँ दौड़ रही हैं घर की तलाश में। And when the rain came down upon them they were flying, were flying मतलब वो उड़ रही थी यहाँ वहाँ, फॉर ए होम, घर के लिए, कि कहाँ पे जाके हम जो है अपना बनाए अड्डा वगैरह, छत्ता वगैरह। And when the rain came, अचानक जब पानी बरसना शुरू हुआ तो वो यहीं पे जहाँ उनको मौका मिला वहीं पे सबकी सब जो है सेटल हो गई। तो कहने का मतलब यह है कि वो रास्ते में थी और अपना ढूंढ रही थी कहाँ पे हमें छत्ते बनाना है, और वहीं पे पानी बरसा तो वहीं पे सब चिपक गई उसी पेड़ पे। If a swarm is flying, क्योंकि अगर कोई स्वार्म उड़ रहा होता है, मधुमक्खियों का झुंड उड़ रहा होता है, you need only sprinkle water, सिर्फ तुम्हें स्प्रिंकल मतलब होता है छिड़कना, सिर्फ तुम्हें पानी छिड़कने की देर है उनके ऊपर, अब वो तुरंत सेटल हो जाएंगी। मतलब जहाँ मौका मिलेगा वहीं जाके तुरंत बैठ जाएंगी, चाहे दीवार हो, चाहे वो पेड़ हो, चाहे कुछ भी हो। अब देखिए तो नई जानकारी दी भाई, ये नॉलेज तो मुझे भी नहीं थी, है ना। अब हालांकि इसको ट्राई करना ठीक नहीं है, क्योंकि आ, उन, उनको परेशान करना ठीक नहीं, लेकिन फिर भी ट्राई करके एक बार देखा जा सकता है कि क्या ऐसा होता है कि नहीं होता, पर भाई इसमें ख़तरा है।
Now if अगर से कहो you wanted to take the take the swarm, तो टेरेंटी कहता है कि जैसे तुम कहो कि तुम चाहते हो कि तुम इस स्वार्म को, जो भी मधुमक्खियों का जो इतना सारा जो तादाद में मधुमक्खियाँ बैठी हुई हैं, उस स्वार्म को तुम अपने साथ ले जाना चाहते हो, मतलब उनको अपने कब्जे में लेना चाहते हो, you would bend the branch, सिर्फ तुम्हें ब्रांच को नीचे मोड़ना है। तो यहाँ यंग ब्रांच का मतलब होता है कि ताज़ी ताज़ी ब्रांच निकली थी, छोटे में थी, मतलब वहाँ पहुँच सकते थे लोग। With them into sack और सेट, तो जैसे कोई कपड़ा है, बोरा वगैरह है ना, तो आप उसे रख लो और इसके बाद ब्रांच को हिला दो। तो जो ब्रांच वगैरह है, ब्रांच में जो मधुमक्खियाँ जगह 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 ऐसे बैठी हुई हैं, नीचे बोरा रख के हिला दीजिए तो क्या होगा, ये बोरा मतलब सैक रख दिया, एंड दे फॉल इन, सब की सब इसी पे गिर पड़ेंगी। हम्म, ऐसा होता है, उड़ेंगी नहीं, उनके पंख गीले हो जाते होंगे ना। लिटिल फ्योकला सडनली फ्राउन्स, तो लिटिल फ्योकला मतलब अब चूंकि सबसे छोटी वही थी, अचानक फ्राउन, जब आप नाक मुंह भौं सिकोड़ लेते हो ना, and rubs her neck vigorously, अपनी गर्दन को विगोरसली मतलब होता है यहाँ पे मतलब होगा बहुत तेज़ी से रगड़ रही थी। Her brother looks at her neck, तो उसका भाई उसकी गर्दन पे देखता है and sees a big swelling on it. Swelling मतलब होता है कि उस पर जो है सूजन आ गई थी। Hey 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 laugh the cobbler, cobbler जो है हंसता है। Do you know where you got that from, पता है तुम्हें कहाँ से मिला ये सूजन, कहाँ से मिली? फ्योकला, कहाँ है तुमको ये काटा किसने? There are Spanish flies on some trees in the wood, ये जो पेड़ है यहाँ पे जो जंगल टाइप का है, यहाँ पे कुछ स्पेनिश फ्लाइज हैं। फ्लाइज माने होता है मक्खियाँ। The rain has trickled off them, trickled मतलब हो गया यहाँ पे उड़ा दिया है, ऑफ का मतलब जहाँ पे वो बैठी हुई थी वहाँ से उड़ के वो हट गई हैं। And a drop has fallen on your neck, और उसमें से जो है एक ड्रॉप तुम्हारी नेक पर गिर गया। कहने का मतलब जो मधुमक्खियाँ हैं ना, उनसे उनके ऊपर जो पानी था उनकी कुछ बूंद तुम्हारे ऊपर गिर गई, तो इन्फेक्शन हो गया। That is what has made the swelling, जिसकी वजह से सूजन आ गई। तो मधुमक्खियों के काटने से नहीं आई है। The sun appears from behind the clouds, उसके बाद जो है बादलों के पीछे से सूरज दिखाई देते हैं भाई। फ्लड्स द वुड, फ्लड माने बाढ़ आना, तो यहाँ पे पानी की बाढ़ नहीं है, यहाँ पे सूरज की रोशनी का चारों तरफ फैल जाना है। द फील्ड्स है ना, तो अब जैसे सूरज निकला तो सूरज की रोशनी जो है चारों तरफ फैल गई, पेड़ों के ऊपर है ना, मैदानों के ऊपर, खेतों के ऊपर। एंड थ्री फ्रेंड्स, और इन तीनों दोस्तों के ऊपर भी सूरज की रोशनी फैल जाती है, है ना। वार्म लाइट जो ठंडक से थोड़ी बहुत जब लगने लगी होगी तो उससे भी जो है वो राहत देगी। तो तीन दोस्त हैं भाई, देखिए यहाँ पे ना। The air is warm and fragrant, हवा जो है हल्की हल्की गर्म है, और फ्रेगरेंट मतलब होता है कि उसमें स्मेल है, क्योंकि जब पानी बरसता है और मतलब ज़मीन वगैरह गीली होती है तो एक अजीब सी जो है, हाँ वहाँ पे हरियाली भी होती है, तो एक महक फैल जाती है प्रकृति की, है ना, ग्रीनरी की। There is a scent of bird cherry, अब इसमें देखिए वो बताता है कि किसकी किसकी महक है, मतलब बर्ड चेरी की महक है, मेडो स्वीट की महक है, लिलीज़ की महक है जो घाटियों में खिली हुई हैं। तो ये मेरे ख्याल से ये फूल वगैरह हैं। That herb is given when your nose bleeds, herb का मतलब होता है जड़ी बूटी टाइप की, है ना। तो जड़ी या बूटियाँ जो आप कह सकते हो, जो जो पीस के या किसी तरह से करके, है ना, पेड़ पौधों से जो तैयार की जाती है। तो गिवन your nose bleed, जब तुम्हारी नाक बहती है, खून बहता है, तो ये जड़ी दी जाती है। Says Terenti pointing to a woolly looking, तो हल्का हल्का ऊनी टाइप का ना, रोआ टाइप का ऊपर है, उस टाइप की कोई पेड़ पौधा रहा होगा, फूल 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 था वो। तो कहता देखो ये है, इससे हम जो है नाक में जो खून बहता है उसको रोक लेते हैं। इट डज गुड, इससे फ़ायदा होगा। तो मुझे लगता है कि ये जो है फिर उसने इसको, उसकी जो सूजन वगैरह है उसको दूर किया होगा। They are we hear a whistle and rumble, तो फिर उन्हें हल्की सीटी टाइप की सुनाई देती है और गड़गड़ाहट सुनाई देती है। अ गुड ट्रेन रेसेस, अच्छा ट्रेन जा रही है, ट्रेन भी तो गड़गड़ गड़ चलती है। गुड गुड्स ट्रेन मतलब जो सामान ढोने वाली ट्रेन होती है, मालगाड़ी जिसे हम कहते हैं, तो वो races before their eyes of Terenti, तो टेरेंटी उनकी सबकी आंखों के सामने से वो ट्रेन गुजरती है। इसका मतलब ये है कि वो रेलवे लाइन के पास है। दनिलका एंड फ्योकला, तो मतलब टेरेंटी हो गया, दनिलका हो गया, Fyokla. The engine panting and puffing, अब इंजन है उस समय जो है कोयले के इंजन चला करते थे, काला काला इंजन होता था जो पुरानी फिल्मों में आपको देखने को मिलेगा, तो उसमें कोयला डालना पड़ता था, भाप बनती थी, ऊपर धुआं छोड़ता था, तो वो हाँफता हुआ, पफिंग मतलब फुफकारता हुआ, इस टाइप से चलता था वो। तो काला काला धुआं छोड़ रहा है। Drags more than twenty wagons, wagons मतलब पीछे जो उसके डब्बे होते हैं ट्रेन को उनको घसीट रहा है। Its power is tremendous, tremendous मतलब होता है ग्रेट, इसकी पावर बहुत ज़्यादा है। The children are interested to know how an engine, अब बच्चे जानना चाहते हैं कि ये जो इंजन है not alive and without the help, वो जिंदा भी नहीं है जैसे आदमी जिंदा होते हैं, और बिना किसी हेल्प के कोई घोड़ा भी नहीं है कि उसकी मदद से, तो ये कैसे इनको जो है ड्रैग कर रहा है, घसीट रहा है इतने बड़ा भयंकर भयंकर जो डिब्बे हैं पीछे। तो what is this tell you about the children, सीधी सी बात है कि बच्चे बहुत ही इनोसेंट हैं, है ना, और साथ ही साथ जो है वो क्यूरियस भी हैं, जानना चाहते हैं चीज़ें उनके आसपास घटित होती हैं तो कैसे होती हैं। तो साइंटिफिक माइंड के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप किसी चीज़ की वजह जानने की कोशिश करो। Terenti undertakes to explain, undertakes का मतलब होता है takes the responsibility to explain it to them, यानी किसी चीज़ की जिम्मेदारी लेना। तो वो समझता है कि उसकी जिम्मेदारी है कि बच्चे पूछ रहे हैं तो उन्हें वो बताए, समझाए। It is all the steam's doing, अरे बच्चों ये सारा सारा भाप का कमाल है बच्चों। The steam does the work, ये सारे सारा काम भाप करती है। यू सी, तुम्हें पता है, it soaps under the thing near the wheels, ये जो बड़े बड़े जो पहिए हैं ना इस ट्रेन के, आ, मैं आपको जो इमेज दिखा रहा हूँ यहाँ पे, इस तरह से इंजन होता था तब, तो ये जो बड़े बड़े व्हील लगे हुए हैं ना, इनके नीचे सौ माने धक्का देना, इन पहियों को वो जो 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 वो है क्या नाम कहते हैं, जो भाप है वो धक्का देती है। एंड यू सी, और फिर तुम देखो इससे काम हो जाता है, चलता है काम। तो वो जो भाप में बहुत ताकत होती है, आजकल तो इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ होता है।
They cross the railway line को क्रॉस करते हैं going down from the embankment. Embankment मतलब होता है जैसे मतलब कोई डैम या पुल टाइप का बना दिया गया हो, मतलब वो जैसे मतलब ज़मीन समतल है तो आपने थोड़ा सा ऐसे खड़ा कर दिया, ऐसे कर दिया, फिर ज़मीन समतल हो गई तो पानी उन्हीं को रोकने के लिए बाढ़ वगैरह को ऐसे ऊपर उठ के फिर ऐसे चला जाता है, मेड़ टाइप का। तो फिर वो उस एम्बैंकमेंट को पार करते हुए फिर वो नदी की तरफ चले जाते हैं। तो हाँ, तो ठीक है, नदी है ना, नदी का पानी जो है वो यहाँ भरे ना, तो ऐसे ऐसे एम्बैंकमेंट बनाए जाते हैं। They walk not with with any object but just as random. तो ऑब्जेक्ट मतलब यहाँ पे उद्देश्य, मतलब पर्पज, किसी ऐसे पर्पज से नहीं जा रहे थे, बस ऐसे ही टहल रहे हैं। इन तीनों का ग्रुप बना हुआ है, but just as random. Random मतलब होता है बस ऐसे ही, बिना किसी लक्ष्य के, बिना किसी गोल के, है ना, at random. Talk all the way, और बात करते हुए चले जा रहे हैं। दनिलका आस्क क्वेश्चन, दनिलका क्वेश्चन पूछता था, टेरेंटी उनके आंसर देता था। Terenty answers all his question, Terenti उसके सारे उत्तर देता है। And there is no secret in nature which baffles him. और ऐसा लगता है जैसे कि नेचर में, नेचर देखिए कैपिटल से लिखा गया है ना, इतनी बड़ी दुनिया, और दुनिया में जो कुछ भी मैन मेड नहीं है वो नेचर ही है। तो नेचर का कुछ भी सीक्रेट नहीं है जो उसे बैफल करता हो। बैफल मतलब कंफ्यूज करना, आपको समझ में ना आना तो परेशान हो जाना, उलझन में डाल देना। तो कुछ भी उसके लिए कंफ्यूजिंग और पजलिंग नहीं है, आप पूछो वो जवाब दे देगा। तो ये यहाँ पे बताया गया है। He knows everything, सब जानता है। बच्चों को यही लगता है ना, बच्चों को अगर कोई इंग्लिश का टीचर पढ़ा रहा है तो उसे लगता है कि उसे कि इंग्लिश के टीचर के लिए कोई भी वर्ड ऐसा नहीं इसका मीनिंग वो ना जानता हो। मैथ का टीचर पढ़ा रहा है तो उसे लगता है कि मैथ का कोई भी क्वेश्चन नहीं जो वो ना सॉल्व कर पाता हो। और उसके माता पिता उसे लगता है कि उसे हर जगह हर मुसीबत से बचा सकते हैं। He knows, उसे पता होता है कि कौन सी जड़ी बूटी किस बीमारी से से मतलब इलाज कर पाएगी, क्योर माने इलाज करना। He has no difficulty in telling the age of a horse. किसी घोड़े की उम्र पूछो तो बता देगा, किसी काऊ की उम्र पूछो तो बता देगा। लुकिंग एट द सनसेट, और सनसेट को देखते हुए और मून को देखते हुए और द बर्ड्स को देखते हुए he can tell what sort of weather it will be the next day. अगले दिन किस प्रकार का वेदर होगा वो इन्हीं सबसे पता लगा लेता था। वैसे बच्चों आप भी तो कुछ ना कुछ अंदाज़ा लगाना जानते होंगे, कम से कम इतना तो अंदाज़ा लगा ही लेते होंगे कि बादल उदल हो गए हैं, लगता है कुछ पानी बरसेगा। तो आप ऐसे ही समझ लीजिए कि वो नेचर कितना नज़दीक था और थोड़ा बड़ा था, अनुभवी था, गांव के लोग हैं, विलेज के पीपल हैं, और टेरेंटी खुद काफ़ी ज़्यादा इंक्विजिटिव होगा, वाइज पीपल, मतलब he was very wise also, है ना, इस सेंस में हम कहेंगे। एंड इंडीड, और सच में, it is not only Terenti, सिर्फ टेरेंटी की बात नहीं है कि वो wise at Silanty Silich the inn keeper. तो सिलेंटी सिलिच जो है शायद इन कीपर है, मतलब कि जो एक सराय है या धर्मशाला है जहाँ पे राहगीर आके रुकते हैं फिर आगे निकल जाते हैं, है ना। The mark मतलब उस पर पैसा लेकर उनको मतलब वहाँ पे रहने की इजाज़त दी जाती। कहीं पे फिर फ्री फ्री में भी जो बहुत ही दान उदार हृदय के लोग होते हैं बना देते हैं इन कीपर, इन बना देते हैं जिसमें जाके जो है लोग रहें। द मार्केट गार्डनर, उसके अलावा जो मार्केट का जो गार्डनर है जो वहाँ के गार्डन की देखभाल करता है। द शेफर्ड, जो भेड़ वगैरह चराता है, ऑल द विलेजर, जितने भी विलेजर्स हैं सब जानकार हैं, सब वाइज हैं। तो आप समझ में आ गया, गांव के लोग जो है काफ़ी कुछ इस तरह की जानकारी रखते हैं। जनरली स्पीकिंग अगर हम सच, अगर हम सामान्य तौर पर कहें और नॉर्मली हम कहें know as much as he does, वो सब लोग उतना जानते हैं जितना ये जानता है। तो बच्चों के प्रश्नों का जवाब और लोग भी दे लेते थे। These people have learn not from books, इन लोगों ने किताब से नहीं सीखा है, बट इन द फील्ड्स, इन्होंने मैदान में, खेतों में रह के सीखा है, जंगलों में रह के सीखा है, नदी के किनारे रह के सीखा है। अब देखो बच्चों, चाहे वो फील्ड्स हो, चाहे वो वुड हो, चाहे रिवर बैंक हो, सब ओपन इलाका है, सब नेचर का इलाका है, है ना। घर में बैठे हुए, शहरों में एसी रूप में पंखे की हवा लेते हुए, बनावटी गमले में जो है कागज़ के फूल, मतलब यहाँ वहाँ फूल का कागज़ के लगाए हुए हैं, बनावटी चित्र लगाए हों, वो सब लोग रियलिटी में रहकर इन सब चीज़ों को सीखते थे। शहरों में ये सब चीज़ें नहीं होती हैं। Their teachers have been the birds, इनके जो टीचर्स हैं आपकी तरह नहीं है, हमारी तरह नहीं है कि हमें स्कूल में ले जाकर बैठाया गया, वहाँ पढ़ाया गया। इनके जो टीचर्स हैं, मतलब जिनसे लोग सीखते हैं, वो पक्षी देमसेल्व्स, पक्षियों से सीखते हैं। When they sang to them, जब वो पक्षी गाते हैं। The sun when it left a glow of crimson, crimson मतलब डार्क, हल्का सा रेड टाइप का, between it behind it a setting, तो सूरज जब डूबता है तो वो देखिए किस तरह का कलर का हो जाता है, लाल लाल, वो है क्रिम्सन कलर। तो सूरज से सीखते हैं, सूरज के क्रिम्सन कलर से सीखते हैं, है ना। द वेरी ट्रीज़, उन ट्री, उन पेड़ों से सीखते हैं। वाइल्ड हर्ब्स, वो जो जंगली जड़ी बूटियाँ पाई जाती हैं उनसे सीखते हैं। तो सीधी सीधी बात है, यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि द पीपल ऑफ विलेजर्स, है ना, they are very close to the nature, so they are, they know a lot of about the nature. The nature itself is the teacher and they learn from the nature, जो कि अर्बन क्षेत्रों में नहीं होता। Danilka looks at Terenti and greedily drinks in every word. Drinks in every word का मतलब होता है कि बड़े ध्यान से एक एक शब्द वो सुन रहा था, जैसे पी रहा हो, एक एक शब्द को दिमाग में बैठा ले रहा हो। ग्रीडली मतलब होता है बड़े लालच से। लालच कब होता है? हमें मिल जाए चीज़, हमें मिल जाए चीज़। तो वो ग्रीडली हर शब्द को ऐसे सुन रहा था जैसे कोई लालची व्यक्ति किसी संपत्ति को चाहता हो, किसी चीज़ को चाहता हो। तो इतने क्यूरियोसिटी और उसके आंसर को इतने ध्यान से सुनता था वो। तो दनिलका जो है वो टेरेंटी की तरफ इस निगाहों से देख रहा था, उसकी बातों को ध्यान से सुन रहा था। द टू ऑफ देम, मतलब उनमें से दो, the cobbler and the boy, walk about the fields, वो खेतों में टहल रहे हैं। टॉक अनसीजिंगली, अनसीजिंगली होता है बिना रुके टुके, है ना, विदाउट एनी स्टॉपेज। तो बराबर बात किए जा रहे हैं। And are not weary, weary मतलब थका, थक भी नहीं रहे हैं। दे कुड वांडर, वांडर मतलब टहलना, घूमना, अबाउट द वर्ल्ड एंडलेसली, लगता है जैसे पूरे संसार में इस तरह से टहल के घूम सकते हैं। यहाँ मतलब कहने का मतलब ये है कि वो ना थकने वाले लोग हैं, ऐसा लगता है जैसे। अब देखिए यही चीज़ है, दनिलका जो है बहुत क्यूरियस है और टेरेंटी जो है वो हर चीज़ का उत्तर उसको दे रहा है। तो जब अब जब इस तरह से है कि आप लर्न करना चाहते हो, टीचर आपको पढ़ाने के लिए रेडी है, आप जब तक चाहो तब तक, तो वही चीज़ है कि यहाँ पे वो लोग जब चाहे जब नेचर में जितनी देर तक चाहे वो घूम सकते थे। ऐसा लगता था कभी उनकी बातें ख़त्म नहीं होंगी, कभी वो रुकेंगे नहीं। दे वॉक, वो वॉक कर रहे थे। And in their talk of the beauty of the earth, और जब वो भाई जब अर्थ के नेचर के बारे में बात करेंगे तो अर्थ की ब्यूटी के बारे में बातचीत होगी। है do not notice the frail little girl, तो जब वो बातें कर रहे थे ब्यूटी ऑफ द अर्थ, इस अर्थ की ब्यूटी के बारे में, सीधी सी सीधी बात है अर्थ की ब्यूटी नेचर में होती है। डू नॉट नोटिस, तो उन्होंने गौर ही नहीं किया। फ्रेल मतलब कमज़ोर, वेरी वीक, वेरी वीक। छः साल की तो बच्ची थी, फिर भी वो लड़की थी एक लिटिल गर्ल। ट्रिपिंग, ट्रिपिंग मतलब होता है <laughs> चलते चलते है ना गिर पड़ना, तो उनके पीछे पीछे चल के गिर गिर पड़ रही थी, तो बेचारी थकी हारी। अभी उतनी छोटी थी, उतना इंटरेस्ट ना रहा होगा। शी इज़ ब्रेथलेस, सांस नहीं ले पा रही है। Moves with a lagging step, है ना, किसी तरह से पैर घसीटते हुए चल रही है। There are tears in her eyes, उसकी आंखों में आंसू हैं। She would be glad to stop, बहुत खुश हो जाएगी अगर उसे स्टॉप करने का मौका मिले। दीज इनएग्जॉस्टेबल, <laughs> यहाँ लिखा गया है कि उसे बड़ी खुशी होगी अगर वो रोक पाए तो, स्टॉप कर पाए। इनएग्जॉस्टेबल मतलब होता है ना थकने वाले, वांडर्स मतलब होता है घुमक्कड़ लोगों को, अगर वो रोक पाए तो। <laughs> घुमक्कड़ कौन है यहाँ पे? टेरेंटी और दनिलका। But to whom and where can she go, लेकिन साथ ही साथ वो कहती है हुम माने किसे, किसको, she can go, वो जा सकती है। तो कहती है कि मैं इन्हें छोड़कर कहीं जा भी तो नहीं सकती हूँ। She has no home और पीपल ऑफ हर ओन। ओफो, यहाँ जाके दिल दुखी से भर गया, हम्म, क्योंकि उसका कोई घर नहीं है, वो अनाथ है। They are orphan children. और ऐसे में किसी अपने का, है ना, केयर टेकर का अगर हाथ मिल जाए, साथ मिल जाए, छोटे छोटे बच्चे हैं, कहाँ जाएगी वो, इन्हीं लोगों के साथ तो उसे रहना है। थोड़े थोड़े आंसू हैं उसकी आंखों में, लेकिन क्या करे बेचारी। Why does she call them and the inexhaustible wanderer, क्योंकि वो लोग रुक ही नहीं रहे थे, बराबर वॉक करते चले जा रहे थे। टुवर्ड्स मिड डे, लगभग दोपहर हो गया। All three sit down on the river bank, नदी किनारे दोनों बैठे हैं। Danilka takes out of his bag, तो दनिलका अपने बैग से निकालता है पीस ऑफ ब्रेड, रोटी का एक टुकड़ा, सॉक्ड जो कि गीली हो गई है, रिड्यूस्ड मतलब रिड्यूस्ड टू माश, मतलब जैसे मीज उठता हो, है ना, क्रश पूरी तरह से हो गया। तो जैसे रोटी है तो गरम गरम रोटी आपने बांध दी तो वो जो है गीली हो जाएगी और थोड़ा सा मैश टाइप, जैसे आप किसी चीज़ को मीज देते हो हाथों से पकड़ के ना, ब्रेड वगैरह आपने लिया और आपने उसको हाथ से रगड़ दिया इस टाइप का गीला करके, तो बहुत ही नरम हो गई थी, कुचल गई थी एक प्रकार से। And they began to eat, उसको खाना शुरू कर देते हैं। टेरेंटी कहता है a prayer when he has eaten the bread, तो जब वो ब्रेड को खा लेता है तो एक प्रेयर करता है। Then stretches himself on the sandy bank, और उसके बाद फिर वो उस जो बैंक के किनारे जो रेत वाला जो हिस्सा होता है वहाँ पे फैल जाता है।
आराम करने के लिए, और सोने लगता है। While he sleep the boy gazes at the water. तो जब वो टेरेंटी सो रहा होता है तो लड़का जो गेजेस माने होता है मतलब एकदम टकटकी लगा के बिना आँख पलक झपकाए हुए घूरते रहना, तो वो वाटर को देख रहा होता है। पॉन्डरिंग, पॉन्डरिंग मतलब सोचने लगता है। He has many different things to think of. Nature में नया कितनी चीज़ें मिलती हैं और हर चीज़ को, कितनी चीज़ों को देखकर वो सोचना शुरू कर देता है। He has just seen the storm. अभी उसने स्टॉर्म देखा, बीस को देखा, आंट्स को देखा, ट्रेन को देखा। Now before his eyes, before मतलब सामने, उसकी आंखों के सामने मछलियां हैं जो विस्क कर रही हैं। विस्क अबाउट का मतलब है कि जो मछलियां होती हैं कभी यहाँ कभी वहाँ यहाँ, है ना, इस तरह से मूव कर रही हैं, झटके से इस तरफ इस तरफ, sideways, moving very quickly in different directions. तो सम आर टू इंचेस, कुछ तो सिर्फ दो इंच छोटी हैं, long and more, others are no bigger than an one's nail, और कुछ तो किसी के मतलब नाखून से भी छोटी हैं। अ वाइफर, वाइफर मतलब सांप हो गया, स्नेक हो गया, विद इट्स हेल्ड हाई, और उसने अपना सिर ऊपर उठाया हुआ, is swimming from one bank to another, उसमें जो है वो भी आ, कभी नदी के इस किनारे पे कभी नदी के उस किनारे पे तैर रहा है। तो पनियर सांप हो गया। Only toward the evening hour wanderers return to the village. शाम को ही वो जो घुमक्कड़ थे वो गांव लौटते हैं। द चिल्ड्रन मतलब इसका मतलब टेरेंटी की और दनिलका की ट्यूनिंग बड़ी गजब की है। The children go for the night to a deserted barn. Deserted मतलब होता है मतलब जिसे छोड़ दिया गया हो, जहाँ कोई आता जाता ना हो, है ना, अ लेफ्ट आउट प्लेस। और बार्न जो है एक प्रकार से आप कह सकते हो कि जहाँ पर स्टोरेज है, जहाँ पे अनाज वगैरह रखा जाता है, और मतलब वहाँ पे जानवरों को भी बांध दिया जाता है, जैसे यहाँ पे मीनिंग लिखा गया है। हम्म, खलिहान टाइप का आप कह सकते हो, अनाज घास जानवर वगैरह रखने के लिए, मतलब ऐसा ओपन टाइप का होता है। तो कंडे वहाँ रख दिए, लकड़ियाँ भी थोड़ी बहुत वहाँ रख दी, तो इस टाइप का खुला गांव का एक पोर्शन होता है। एंड लाई मतलब हडल्ड, हडल वही आ गया जब मीनिंग मैंने पहले बताया था, एकदम सट के दोनों बच्चे, दोनों भाई बहन है ना, ऑन द स्ट्रॉ, जो वहाँ पे भूसा था, हम्म, पैरा था, डोजिंग, औंघाने लगते हैं, आंख बंद होने लगती है। तो ये तो बच्चे आ गए बेचारे बाढ़ में, उनका खुद का घर नहीं है। ओफो माए, क्या करें बच्चों। Terenty goes to the tavern, और टेरेंटी जो है टेवर्न में सोने चला जाता है। टेवर्न वही जो जो सिलेंटी सिलिस था ना, इन कीपर, तो वहाँ वो चला जाता है। टेवर्न उसको कहा जाता है जहाँ पे लोग बैठकर थोड़ा खाना पीना कर लेते हैं, और सराय जिसे हम कहते हैं या बार आप भी कह सकते हो, तो वो है वह tavern. The children lie huddled together on the straw dozing, और स्ट्रॉ पे, पैरा पे जो बच्चे जो है ना, पैरा मतलब जो होता है वो जो धान होता है, धान जिस धान के जो पौधे होते हैं, धान अलग कर लिया जाता है तो जो पोर्शन बचता है ना, तो उससे स्ट्रॉ बनता है।
The boy does not sleep, लड़के को नींद नहीं आ रही। He gazes into the darkness, वो अंधेरे में देख रहा है। And it seems to him, ऐसा लगता है जैसे he is seeing all that he has seen in the day, जैसे दिन भर में जो उसने देखा था उसे अंधेरे में लगता है जैसे उन चीज़ों को देख रहा हो। The storm clouds नज़र आ रहे हो, ब्राइट सनशाइन नज़र आ रही है, बर्ड्स नज़र आ रहे हैं, फिश नज़र आ रही है, लैंकी, लंबा दुबला पतला, हड्डियों वाला जिसकी चाल हाँ, मतलब लंबे पैर होने की वजह से अजीब सी हो, है ना, उस टाइप का टेरेंटी नज़र आ रहा है। तो बच्चा है, अब वो जो कुछ भी उसने दिन में देखा था सब उसके दिमाग में आ रहा है। The number of his impressions, impression मतलब यहाँ पे है कि ये जो कुछ भी उसे नज़र आ रहा है दिन भर का, जो कुछ भी सपना टाइप का उसे दिखाई दे रहा है ना, तो वो जो इफेक्ट क्रिएट हो रहा है उसे इम्प्रेशन कहा गया है। तो इतनी सारी चीज़ें जो उसके दिमाग में आ रही हैं, टुगेदर विद एग्जॉशन, साथ में थका भी हुआ है बेचारा और भूख भी लगी हुई है, are too much for him, ये बहुत हो गया उस बच्चे के लिए, मतलब उसके बच्चे के बर्दाश्त से सारी बाहर की चीज़ें हैं जो उसे झेलना पड़ रहा है। He is as hot as though he were on fire, उसका शरीर गर्म है, ऐसा लग रहा है जैसे आग पे तप रहा हो। एंड टॉसेस, टॉस का मतलब होता है कि अपने करवट बदल रहा है यहाँ वहाँ, है ना, उछल उछल के। ही लॉन्ग्स, लॉन्ग्स मतलब होता है a strong desire, he longs to tell someone, मतलब वो उसकी मन में ये आ रहा है कि किसी को बताए, दैट इज़ हॉन्टिंग हिम। देखिए हॉन्ट से बना है हॉन्टिंग, या हॉन्टिंग मतलब होता है कि कोई चीज़ जो बार बार आपके दिमाग में आ रही हो, निकल ना रही हो, तो वो चीज़ आपको हॉन्ट करने लगती है। तो आ, क्या उसके मन में चल रहा है, क्या चीज़ें उसके मन में उमड़ घुमड़ के, उसकी फीलिंग्स क्या है, उसके इमोशंस क्या है, उसका मन कह रहा है किसी को बताएं। नाउ इन डार्कनेस, अंधेरे में भी, एंड एजिटेटिंग his soul, कौन सी चीज़ है जो उसकी आत्मा को, है ना, मन को एजिटेट कर रही है, परेशान कर रही है, और उसे रहाइश नहीं हो रही है। एजिटेटिंग में ये पोजीशन होती है। एजिटेट मतलब एक प्रकार से आंदोलन कर देना, जैसे सड़कों पर लोग निकलते हैं ना, हमारी मांगे पूरी करो, तो वो जुलूस होता है, एक प्रकार का एजिटेशन उसमें भी होता है। But there is no one to tell, लेकिन कोई नहीं है जो उसकी इन बातों का जवाब दे। कहने का मतलब दिन में तो टेरेंटी था जो उसे उसके क्वेश्चंस का जवाब देता था। यहीं पे बच्चों क्या बताएं, जो घर में होते हैं उनके मम्मी पापा होते हैं साथ में, रात को अचानक जग के आवाज़ भी कर दे तो मम्मी दौड़ी दौड़ी चली जाती हैं, या मम्मी उसी के पास होती हैं। ये बच्चों का तो कोई नहीं है ना, ये बच्चे अनाथ है ना, इनके पेरेंट्स नहीं है ना। फ्योकला इज़ टू लिटिल, फ्योकला तो बहुत छोटी है, उससे क्या बात करेगा। एंड कुड नॉट अंडरस्टैंड, वो तो समझती भी नहीं है। हम्म, तो what do you think was bothering Danilka? तो दनिलका के दिमाग में बहुत से क्वेश्चंस आ रहे थे, बहुत सी चीज़ें आ रही थी जो इनके जवाब चाहता था और कोई वहाँ देने वाला नहीं था। इसके अलावा उसका शरीर गर्म था, उसको बुखार भी था। I will tell Terenty tomorrow, कल मैं टेरेंटी से कहूँगा, लड़का सोचता है। तो the children fall asleep thinking of the homeless cobbler and in the night. तो बच्चे फिर वो सो जाते हैं और सोते वक्त भी आ, उसको होमलेस कॉबलर का ध्यान था, है ना, कल हम उससे मिलेंगे। तो and in the night Terenty comes to them, और फिर रात को टेरेंटी उनके पास आता है। Make the sign of the cross, मतलब जो ईसाई है ना वो अपना ऐसे क्रॉस का निशान बनाते हैं अपने हाथों से। And puts bread under their heads, और उनके हेड्स के नीचे वो ब्रेड जो है वो रख देता है तकिए के। तकिया क्या है, मतलब वो पैरा ही तो है एक प्रकार से, तो छुपा देता है, सुबह उठेंगे तो बच्चे खा लेंगे। अब देखिए वहाँ जो डनिलका ने ब्रेड निकाली थी वो उसने खाई थी, और यहाँ पे वो उसको ब्रेड दे रहा है। टेरेंटी जब वो बच्चे सो गए, अब इसका मतलब ये है कि वो नॉर्मली बराबर आया करता होगा। And no one see his love, उसके प्यार को कोई देखने वाला नहीं था। यही है जो मैं शुरू में आपको कह रहा था कि सेल्फलेस लव, आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं कि आपने किसके लिए क्या किया है। हेल्प तो हमें ऐसे करनी चाहिए कि हमारे दाएं, अगर हम एक हाथ से हेल्प करें तो दूसरे को पता ना चले। सच्चा दान, सच्ची हेल्प तो वही है। ये नहीं कि हम उसको गाते फिरें कि मैंने किसी की हेल्प की। ये तो प्यार है बच्चों के प्रति जो टेरेंटी का है। बच्चों मतलब उनके माँ बाप नहीं तो क्या हो गया, कोई तो है जो उनका ख्याल रखता है, कोई तो है जो उनकी केयर करता है, कोई तो है जिसके मन में उनको लेके मतलब उनकी हेल्प के लिए आता है। It is seen only by the moon, उसका प्यार उन बच्चों के लिए सिर्फ चंद्रमा देख रहा है, मतलब nature, nature is witnessing which floats in the sky, जो आसमान में तैर रहा है। पीप्स का मतलब होता है झांक के देखना। कैरेसिंग का मतलब होता है बहुत प्यार से किसी को आप टच करते हो, बहुत दुलार से, प्रेम से। Through the holes in the walls of the deserted barn, क्या मतलब बच्चे समझो, थोड़ा सा लिटरेचर है कि चंद्रमा आसमान में टहल रहा है तो आसमान में देखोगे तो चांदनी पूरी नज़र आएगी, लेकिन जहाँ पे घर है उनमें होल बने हुए हैं तो उन होल से, उन खिड़कियों से जो चांदनी है ना वो अंदर तक पहुंच जाती है। तो वही कहा गया है कि चांदनी जो है, मून जो है झांक रहा है, अब बहुत प्रेम से झांक रहा है क्योंकि जो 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 चंद्रमा होता है उसकी रोशनी हर्ट नहीं करती है, बड़ी शीतल होती है, है ना। तो बहुत ही बहुत ही कोमलता से वो टच कर रही है, थ्रू द होल्स वो जा रही है, in the walls of the deserted barn. और चूँकि उसके आसपास दीवार वगैरह भी रही होंगी बार्न के, तो डिजर्टेड मतलब होता है वहाँ कोई आता है। बच्चे वहाँ इसलिए सो पा रहे हैं क्योंकि वहाँ कोई आता जाता नहीं। अगर कोई आता जाता होता तो शायद बच्चों को सोने ना देता, क्योंकि दुनिया ऐसी है, वो हटा देते, भगा देते, यहाँ से जाओ कहीं और जाओ। तो सिर्फ चंद्रमा है जो जो सेल्फलेस लव है, है ना, उसका टेरेंटी का उन बच्चों के प्रति देख रहा है और उसकी चांदनी छिटक छिटक के बाण तक पहुंच रही है, बड़े प्यार से पहुंच रही है, विदाउट हार्मिंग एनीवन। तो बच्चों ये जो है स्टोरी यहीं पे ख़त्म होती है जो दिल को टच करती है। और अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि इसमें बहुत कुछ है और बच्चे चाहे जहाँ हो, चाहे शहर में हो, चाहे गांव में हो, है ना, आ, वो जो है मतलब ऐसा नहीं कि गांव के बच्चे कुछ अलग होते हैं, शहर के बच्चे कुछ अलग होते हैं। जो क्यूरियोसिटी है वो कहीं पे भी हो सकती है। जो ब्रेन है वो तो गॉड गिफ्टेड होता है, वो गांव में पढ़ा हो चाहे शहर में पढ़ा हो। तो इसमें हमें नेचर है ना, उसकी ब्यूटी, उसके बारे में नॉलेज, विजडम, क्योंकि जो है वो टेरेंटी जो है वाइज पर्सन है, और नेचर के साथ जो हमारा एक रिलेशनशिप है जो देखने को मिलता है गांव में वो है, और सेल्फलेस लव या काइंडनेस तो हाई है, जो कि मानव का सबसे बड़ा गुण होना चाहिए। रूरल लाइफ कितनी सिंपल होती है लेकिन टफ भी होती है, और अनाथ बच्चों का क्या दुख होता है। हम्म, तो इसी के साथ ट्यूटोरियल ख़त्म करते हैं। वेबसाइट पे आपको काफ़ी कुछ मैटर मिल जाएगा, वहाँ जाके आप स्टडी कर सकते हैं। फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और ऑनलाइन सेशन बुक कर सकते हैं for more learning, clearing your doubt, getting to get answer to your questions. So saying you all bye bye, study well and take care.